नमस्कार, मैं Dr Rosy Shah एक बार पुनः आपके समक्ष उपस्थित हूँ। आज हम BA Part 3rd के सेकंड पेपर में नगरों के प्रकार को समझेंगे। नगर को परिभाषित करने के समान ही नगरों को विभिन्न श्रेणियों में बांटते हुए इनका वर्गीकरण करना भी एक बहुत मुश्किल कार्य है, क्योंकि प्रत्येक नगर के विकास के पीछे कोई एक कारण नहीं होता है, अनेक कारण होते हैं। जैसे बनारस, पुरी आदि नगरों के विकास में धार्मिक कारक और कोलकाता, गोवा, सूरत आदि के विकास में अंग्रेज़ों की औपनिवेशिक शासन व्यवस्था की महत्वपूर्ण भूमिका रही है। इसी प्रकार टाटा नगर, कानपुर, भिलाई आदि औद्योगिकरण की देन है। प्रत्येक शहर का अपना एक व्यक्तित्व है, जीवन पद्धति है, संस्कृति है, विशेषताएँ हैं। फिर भी नगरों के सुस्पष्ट और विशुद्ध प्रकारों का निर्धारण करना कोई आसान काम नहीं है। एक ही नगर में एक केवल विशेषता देखने को नहीं मिलती है, अनेक विशेषताएँ देखने को मिल सकती हैं। जैसे वह नगर प्रशासन के केंद्र हैं तो व्यापारिक गतिविधियाँ भी उन नगरों में संचालित होती हैं और इसके साथ ही वह नगर दर्शनीय स्थल भी हैं। इसका उदाहरण है जैसे मुंबई। पर फिर भी प्रशासकों और नगरीय समाजशास्त्रियों ने अपने दृष्टिकोण से नगरों के वर्गीकरण का प्रयास किया है। अब हम विभिन्न आधारों के आधार पर नगरों को वर्गीकृत कर, करके समझेंगे। सबसे पहले हम उद विकासीय आधार पर नगरों को समझेंगे। बर्गेल ने ऐतिहासिक दृष्टिकोण के आधार पर नगरों को तीन भागों में वर्गीकृत किया है। पहला, ऐतिहासिक नगर। इस ऐतिहासिक नगर के उदाहरण हैं मोहनजोदड़ो, हड़प्पा, पाटलिपुत्र, वैशाली आदि। दूसरा, मध्यकालीन नगर। इसका उदाहरण है दौलताबाद। तीसरा, आधुनिक नगर जैसे दिल्ली, मुंबई, बेंगलोर, चंडीगढ़ आदि। प्रकार्यात्मक आधार। एस रोमर ने अपनी पुस्तक मॉडर्न सिटी में नगरों को पाँच वर्गों में विभाजित किया है। पहला, संस्थाओं के प्रधान स्थल। ऐसे नगरों की स्थापना संस्थाओं के आधार पर की गई है। विशेषकर ऐसी धार्मिक संस्थाओं की महत्वपूर्ण भूमिकाएँ रही हैं, जैसे भारत में मथुरा, अयोध्या, बनारस आदि इसी श्रेणी के अंतर्गत आते हैं।
दूसरा, व्यापारिक केंद्र। मध्य युग में विकसित ये नगर व्यावसायिक केंद्रों के रूप में अपनी पहचान रखते हैं और इस श्रेणी के उदाहरण हैं मुंबई, कोलकाता आदि। तीसरा, औद्योगिक केंद्र। उपनिवेश काल में औद्योगिकरण के परिणाम स्वरूप इन नगरों का विकास हुआ। इन नगरों में कच्चे माल की उपलब्धि, यातायात के साधनों, मानव संसाधनों की उपलब्धता रही। वहीं पर ये नगर विकसित हुए, जैसे जमशेदपुर, कानपुर। चौथा, महानगरीय केंद्र। विभिन्न गतिविधियाँ जैसे उद्योग, व्यापार, शिक्षा तथा प्रशासन के केंद्र ये नगर अपने में कई उपसंस्कृतियों को समेटे हुए होते हैं। भारत में सभी राज्यों की राजधानियाँ इस श्रेणी के अंतर्गत आती हैं। पांचवा, अवलंबित नगर। ऐसे नगर ऐतिहासिक कालक्रम में सबसे बाद में उभर कर सामने आए हैं। ये नगर अन्य नगरों व कस्बों पर निर्भर करते हैं, जैसे अनुत्पादक नगर मूलतः पर्यटकों के ऊपर आश्रित होते हैं, क्योंकि ये नगर पर्यटक स्थल के होते हैं। इनके उदाहरण हैं जैसे मसूरी, माउंट आबू, नैनीताल आदि। अब हम विशेषीकरण के आधार पर नगरों के प्रकार को जानेंगे। ए एल हर्बर्ट एवं नाइल जिस्ट ने विशेषीकरण के आधार पर छह प्रकार के नगर बताए हैं। पहला, उत्पादन के केंद्र। उत्पादन के केंद्र को हम दो श्रेणियों में विभाजित करके समझेंगे। पहला, प्राथमिक उत्पादन के केंद्र। ऐसे केंद्र जहाँ उद्योगों के लिए वस्तुओं का प्रथम बार उत्पादन किया जाता है, जहाँ कच्चे माल का उत्पादन किया जाता है, जिन नगरों की जनसंख्या का घनत्व कम होता है। उदाहरण है इन नगरों के, जैसे बरेली का काष्ठ उद्योग, कोलार में सोने की खानें, रांची में कोयला, गुवाहाटी में तेल आदि। दूसरा इसका जो उपभाग है वह है द्वितीयक उत्पादक केंद्र। इन केंद्रों पर कच्चे माल से द्वितीयक वस्तुओं का उत्पादन होता है, जैसे कानपुर में चमड़ा उद्योग, मुरादाबाद में पीतल उद्योग, सूरत में कपड़े की मिलें, बेंगलौर में साड़ी उद्योग आदि नगर इसके उदाहरण हैं। दूसरा, व्यापार और वाणिज्य केंद्र। आमतौर पर उत्पादक केंद्रों पर ही व्यापार और वाणिज्य गतिविधियाँ संपन्न होती हैं, पर कई नगरों में व्यापार अधिक प्रभावी होता है और उत्पादक गतिविधियाँ कम प्रभावी होती हैं। भारत में मुंबई इसका उदाहरण है, जहाँ पर बंदरगाह होने के कारण विदेशों से व्यापारिक गतिविधियाँ ज़्यादा होती हैं। अब तीसरे प्रकार को जानेंगे राजधानियाँ। ये वे केंद्र हैं जिनका महत्व उद्योगों, मंडियों, उत्पादन के कारण नहीं। कहने का अर्थ है, इन नगरों का महत्व उद्योग, मंडियों या उत्पादक या उत्पादन के कारण नहीं होता, बल्कि इसलिए होता है क्योंकि ये किसी राज्य की राजधानियाँ हैं। औद्योगिक क्रांति से पहले विदेश के सभी प्रदेशों में इस प्रकार के नगरों का अपना महत्व होता था, जैसे Rome, Paris, London, Moscow, Delhi, Mumbai, Jaipur आदि। राजधानी होने के कारण धीरे धीरे इनमें व्यापार, उत्पादन गतिविधियाँ भी होने लगती हैं। अब हम चौथा प्रकार समझेंगे, स्वास्थ्य और मनोरंजन के केंद्र। विशिष्ट भौगोलिक स्थितियों और मौसम के कारण कुछ नगरों को स्वास्थ्य के लिए और सौंदर्य की दृष्टि से भी अच्छा माना जाता है। ज़्यादातर ये नगर पहाड़ी क्षेत्रों, समुद्र के किनारों पर स्थित होते हैं। इनके उदाहरण हैं मसूरी, नैनीताल, शिमला, माउंट आबू, गोवा आदि। पांचवा, सांस्कृतिक केंद्र। वह नगर जो सांस्कृतिक महत्व रखते हैं और विशेष रूप से धार्मिक गतिविधियों से जुड़े होते हैं, वह नगर इस श्रेणी के अंतर्गत आते हैं। और आमतौर पर ये नगर पवित्र नदियों के किनारे या पवित्र स्थानों पर स्थित होते हैं, जैसे भारत में अयोध्या, पुरी, प्रयाग, रामेश्वरम, अमृतसर, मथुरा आदि इसके उदाहरण हैं। विविध प्रकार के नगर। वह सभी नगर जो मैं उपरोक्त वर्गीकरण, जो मैंने अभी वर्गीकरण आपको बताया पाँच प्रकार के, उस श्रेणी के अंतर्गत नहीं आते, वह विविध प्रकार के केंद्र के अंतर्गत आते हैं। ये नगर एक से अधिक गतिविधियों के केंद्र होते हैं, जैसे वाराणसी हिंदुओं के लिए एक पवित्र नगर है भी है और यहाँ पर प्रसिद्ध विश्वविद्यालय भी है और ये व्यापार का केंद्र भी है। अब हम उत्पत्ति के आधार पर नगरों के प्रकारों को जानेंगे। उत्पत्ति के आधार पर नगरों को दो भागों में बांटा जा सकता है। प्रथम प्राकृतिक नगर, जिनका उद्भव और विकास स्वतः हुआ है, और दूसरा निर्मित नगर, जिनका विकास योजनाबद्ध रूप से किया गया है, और इसका उदाहरण है जैसे चंडीगढ़।
प्रकार्यात्मक आधार। बर्गेल ने अपनी पुस्तक अर्बन सोशियोलॉजी में प्रकार्यात्मक आधार पर नगरों को इस प्रकार से रखा है। पहला, आर्थिक केंद्र। आर्थिक केंद्र को बर्गेल ने पाँच प्रकार के उप केंद्रों में विभाजित किया है। पहला, प्राथमिक उत्पादक केंद्र। उन नगरों को इस श्रेणी में शामिल किया गया है जहाँ वस्तुओं का प्रथम बार उत्पादन होता है, अर्थात प्रकृति से वस्तुएँ सीधे ही ली जाती हैं, जैसे कोयला, खनन उद्योग, सोना आदि। इस जो आर्थिक केंद्र है इसे ब्रगेल ने तीन स्वरूपों में बांटा है। तीन स्वरूप इसके बताए हैं। पहला, मछली पकड़ने वाले नगर, दूसरा खदान नगर और तीसरा तेल नगर। अब हम दूसरा प्रकार समझेंगे, औद्योगिक उत्पादन के केंद्र। बर्गेल ने इन्हें भी तीन श्रेणियों में विभक्त किया है। पहला, लघु स्तरीय औद्योगिक नगर, जैसे मुरादाबाद में कांच उद्योग। दूसरा, मध्यम औद्योगिक नगर, जैसे कोटा, भीलवाड़ा। तीसरा, वृहद औद्योगिक नगर, जैसे जमशेदपुर, बेंगलोर आदि। तीसरा प्रकार, व्यापारिक केंद्र। इन ये सभी नगर जहाँ व्यापारिक गतिविधियाँ होती हैं, इन्हें क्षेत्र के आधार पर बर्गेल ने तीन श्रेणियों में विभाजित किया है। पहला, स्थानीय व्यापार केंद्र। इसमें समस्त छोटे व्यापारिक मंडियों वाले नगरों को रखा गया है। समस्त जिलों की मंडियाँ इसके अंतर्गत आती हैं। दूसरा, राष्ट्रीय व्यापार केंद्र, जैसे लुधियाना, सूरत आदि। तीसरा, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार केंद्र, वह सभी शहर जहाँ अंतर्राष्ट्रीय व्यापारिक गतिविधियाँ संपन्न होती हैं। भारत में दिल्ली, मुंबई, कोलकाता आदि। अब हम चौथा प्रकार बर्गेल ने जो बताया है उसे जानेंगे, परिवहन केंद्र, जहाँ व्यापारिक परिवहन की समस्त सुविधाएँ उपलब्ध होती हैं और इन्हें उन्होंने दो उपभागों में बांटा है। पहला, बंदरगाह नगर, जैसे गांधीधाम, कोचीन। दूसरा, अंतर्देशीय यातायात केंद्र, जैसे दिल्ली। अगला जो प्रकार है उन्होंने बताया है आर्थिक सेवा केंद्र। ये बड़े नगर जहाँ शेयर मार्केट, स्टॉक एक्सचेंज आदि होते हैं। इसके तीन भाग हैं। द्यूतिक केंद्र जैसे मुंबई, बीमा केंद्र जैसे कोलकाता, तीसरा विविध केंद्र जहाँ अनेक प्रकार की क्रियाएँ जैसे मार्केट रिसर्च, स्टोरेज, वितरण आदि होता है। राजनीतिक केंद्र। इस प्रकार के नगरों को बरगेल ने दो उपभागों में विभाजित किया है। पहला, नागरिक राजनीतिक केंद्र। इस नागरिक राजनीतिक केंद्र को भी आपने तीन उपश्रेणियों में विभाजित किया। पहला, विश्व केंद्र जैसे मास्को, लंदन। दूसरा, राष्ट्रीय राजनीतिक केंद्र जैसे दिल्ली, इस्लामाबाद। तीसरा, क्षेत्रीय प्रशासनिक केंद्र, इसके अंतर्गत प्रांतों की राजधानियाँ एवं जिले आदि आते हैं। राजनीतिक केंद्र में एक तो मैंने आपको अभी बताया नागरिक राजनीतिक केंद्र, अब इसका दूसरा जो भाग बताऊँगी वह है सैनिक केंद्र। सैनिक केंद्र को भी आपने दो उपभागों में बांटा है। पहला, परकोटे वाले नगर, प्राचीन काल के शहर जैसे चित्तौड़गढ़। दूसरा, सैनिक छावनियाँ जैसे मेरठ, अंबाला। सैनिक प्रशिक्षण केंद्र जैसे देहरादून। अब हम सांस्कृतिक केंद्र के आधार पर नगरों को जानेंगे। सांस्कृतिक केंद्र में ऐसे नगरों को रखा जाता है जो धार्मिक, सामाजिक और सांस्कृतिक महत्व के होते हैं। इन्हें तीन उपश्रेणियों में रखकर समझ सकते हैं। पहला, धार्मिक केंद्र जैसे अजमेर, अयोध्या, मथुरा आदि। दूसरा, तीर्थ यात्रा संबंधी केंद्र जैसे हरिद्वार, मक्का, मदीना आदि। तीसरा, स्मारक नगर जैसे सांची। धर्मनिरपेक्ष सांस्कृतिक केंद्र, इसका दूसरा उपभाग है धर्मनिरपेक्ष सांस्कृतिक केंद्र। इन्हें हम चार उपभागों में या उपश्रेणियों में रखकर समझेंगे। पहला, उच्च शिक्षा एवं अनुसंधान केंद्र, इसके उदाहरण हैं नालंदा, ऑक्सफोर्ड, कैम्ब्रिज आदि। दूसरा, सांस्कृतिक उत्पादन के केंद्र, जहाँ सांस्कृतिक वस्तुओं का उद्गम होता है एवं वह बाजार में अपना स्थान बना लेती हैं, जैसे लंदन, पेरिस। तीसरा, संग्रहालय नगर, जैसे कोलकाता, बीकानेर। चौथा, ऐतिहासिक सांस्कृतिक नगर, अजंता एलोरा आदि इसके उदाहरण हैं। अब मनोरंजन केंद्र के आधार पर हम नगरों को जानेंगे। इसके दो उपभाग हैं। स्वास्थ्यप्रद वातावरण वाले नगर, इसका उदाहरण है मसूरी। दूसरा, छुट्टियाँ बिताने वाले केंद्र, इसका उदाहरण है नैनीताल, कश्मीर, आबू। अब पांचवा प्रकार के आधार पर हम समझेंगे विश्राम केंद्र। इसके दो उपभाग हैं। पहला उपनगर, बड़े नगरों के पास विकसित छोटे कस्बों को इस श्रेणी में रखा जाता है, जैसे गुड़गांव, दादर आदि। दूसरा इसका उपभाग है विश्राम केंद्र। अमेरिकी धनी वर्ग द्वारा विकसित फ्लोरिडा इसका उदाहरण है। अब हम प्रतीकात्मक केंद्र के आधार पर नगर के प्रकार को जानेंगे। इस प्रकार के नगर किसी धर्म, दर्शन या विचारधारा का प्रतिनिधित्व करते हैं, जैसे काशी। अब हम ममफोर्ड ने अपनी पुस्तक द कल्चर ऑफ सिटीज़ में संस्कृति, आकार तथा संरचनात्मक विशेषताओं को ध्यान में रखते हुए नगरों का जो वर्गीकरण प्रस्तुत किया है उसे समझेंगे। आपने छह भागों में नगरों को विभाजित किया है। सबसे पहला है आरंभिक नगर। ये वह नगर है जो विकास के आरंभिक स्तर को स्पष्ट करता है। आरंभिक नगरों में धर्म का बहुत विशेष महत्व होता है। धार्मिक विश्वासों से संबंधित बड़ी-बड़ी इमारतों का निर्माण होता है इन नगरों में। इन नगरों में व्यक्तियों के संबंधों में अधिक औपचारिक प्रवृत्ति नहीं पाई जाती है। दूसरा, मध्यम नगर। इन नगरों का विकास कुछ बड़े-बड़े गांवों का विस्तार होने से हुआ है। इसी कारण ये नगर आसपास के ग्रामीण क्षेत्रों की आवश्यकताओं को पूरा करने के केंद्र भी बन जाते हैं। इन नगरों में ग्रामीण और नगरीय विशेषताओं का एक मिश्रित रूप देखने को मिलता है। मध्यम आकार के होते हैं ये नगर और प्रत्येक देश में ऐसे नगरों की संख्या सबसे अधिक होती है। तीसरा, महानगर। जब एक ही स्थान पर यातायात, पीने का पानी, मनोरंजन की सुविधाएँ, व्यापार आदि के साथ शिक्षण संबंधी सुविधाएँ उपलब्ध होती हैं तथा ऐस, ऐसे स्थान महानगर के रूप में विकसित हो जाते हैं। इन नगरों की जनसंख्या लेकिन बहुत अधिक होती है तथा निवासियों के बीच संबंध हित प्रधान होते हैं, स्वार्थ पूर्ति के होते हैं। अक्सर ये नगर राजनीति का भी केंद्र होते हैं। चौथा, विशाल नगर। इनका आकार महानगरों से भी बड़ा होता है। व्यापार का केंद्र होने के साथ साथ यहाँ सैन्य शक्ति का भी केंद्र होता है। देश की राजनीति को भी प्रभावित करते हैं। इनमें आर्थिक विषमताएँ अपनी चरम सीमा पर होती हैं। निवासियों का जीवन बहुत व्यस्ततापूर्ण होता है। इसके उदाहरण हैं भारत में दिल्ली, मुंबई, चेन्नई, कलकत्ता, हैदराबाद आदि। समस्या मूलक नगर। ममफोर्ड ने इन नगरों को विशाल नगरों के एक आगामी चरण के रूप में स्पष्ट किया। विशाल नगरों का आकार जब बहुत अधिक बढ़ जाता है, तब ये विभिन्न प्रकार के अपराधों, भ्रष्टाचार, नैतिक पतन, आर्थिक विषमताओं, समस्याओं जैसे बेकारी, बीमारी के केंद्र बन जाते हैं। इसके फलस्वरूप एक सीमा तक जनसंख्या वृद्धि के बाद इन नगरों में जनसंख्या कम होने लगती है। मृत प्राय नगर। ममफोर्ड ने लिखा है कि दुनिया के इतिहास में सभी बड़े बड़े नगर अंत में कब्रिस्तान में परिवर्तित होते हुए देखे गए हैं। इसका कारण ये है कि युद्ध के समय सबसे पहले बड़े बड़े नगरों का ही विनाश होता है। किसी नगर में समस्याएँ जब बहुत गंभीर होने लगती हैं, तब वहाँ का जीवन में जीवन मूल्य ही ख़त्म हो जाता है तथा नगर की संस्कृति नष्ट होने लगती है और धीरे धीरे ऐसे नगर पुनः आरंभिक नगर के स्तर में फिर से पहुँच जाते हैं। धन्यवाद।